हेलो मेरे प्यारे यूट्यूब फैमिली, आपके अपने चैनल jasnoor mom vlogs में आपका स्वागत है। तो कैसे हो आप? आई होप सब अच्छे होंगे। तो ये है वीडियो बुधवार का और अभी हो रहा है सुबह का टाइम, करीब अर्ली मॉर्निंग ही हो रहा है, छः साढ़े छः बज रहे होंगे और मैं साढ़े पाँच बजे उठ के किचन में घुस चुकी थी और सारा काम मैं कर ली हूँ और स्लैब वगैरह गैस वगैरह सब साफ़ कर ली हूँ और पानी भी साथ ही साथ भर ली थी। पाँच साढ़े पाँच बजे से छः बजे तक आता है पानी साफ़, उसके बाद फिर गंदा आता है। तो यहाँ मैंने जितनी भी मलाई वगैरह है वो मैं निकाल ली हूँ। दूध के एक फ़ायदे तो होते हैं, मतलब मलाई से घी भी निकाल लो और साथ ही साथ दूध का दाम भी बढ़ते जा रहा है, दो चार रुपया बढ़ते ही रहता है, घटता नहीं है, बढ़ता ही रहता है। तो यहाँ पे ये जो है मैं दूध यहाँ पे एक तरफ जो जितना भी थोड़ा बहुत था वो मैं उसका सारा दूध का चाय बना लूँगी और यहाँ पे मैं और फिर बाद में दूध ससुर जी लाएंगे तो उसको बॉईल करूँगी। तो चलिए यहाँ पे है दूध मैंने यहाँ पे चढ़ा दी थी, चाय भी चढ़ा दी है, इधर धीरे धीरे बॉईल हो रही है। और अब यहाँ पे मैं घर की जो साफ़ सफाई है साथ ही साथ वो भी कर लेती हूँ, क्योंकि सुबह में जितना हो सके वो काम सारा सफाई वगैरह निमट जाए तो वो सही रहता है और सुबह का काम झटपट ही करने का, मतलब बिजली के तरह फटाफट करने का रहता है और पता नहीं अपने आप ही फुर्ती आ जाती है कि ये भी कर लूँ वो भी कर लूँ और सारा काम जल्दी निमट जाता है इस बहाने। तो यहाँ पे सब्जी वगैरह भी रात में लाए थे, थोड़ी बहुत टमाटर वगैरह गोभी वगैरह, तो उसको भी मैंने धो करके अभी अभी और रख दिया था और यहाँ से सारा पानी निकल जाएगा। तब यहाँ पे तब तक मैं ये झाड़ू वगैरह है इसको मैं लगा देती हूँ, सारा क्लीन वगैरह कर लेती हूँ, क्योंकि ये सबसे पहले तो उठो तो झाड़ू वगैरह ही से ही हाथ का हाथ पे झाड़ू ही जाता है, उसके बाद फिर कोई काम करना होता है। तो यहाँ पे मैं सारा जो है जो भी डस्ट वगैरह है सब उठा लेती हूँ। तो अब मैं यहाँ बाहर की भी सफाई वगैरह है वो अच्छे से कर लेती हूँ, झाड़ू वगैरह है पूरे छत पे लगा दूँगी, बैल्कोनी में भी अच्छे से पानी का छिड़काव वगैरह दे दूँगी और पेड़ पौधे में भी थोड़े पानी वगैरह है वो भी मैं डाल दूँगी। इससे ना बहुत सुंदर लगता है देखने में भी, भले ही जैसा भी घर हो लेकिन साफ़ सुथरा रहे ना तो देखने में उतना ही ज़्यादा अच्छा लगता है, चाहे झोपड़ी का हो चाहे वो महल ही हो, लेकिन साफ़ सुथरा तो सभी में करना होता है। तो यहाँ पे वही मैं यहाँ पे झाड़ू वगैरह अच्छे से लगा देती हूँ, जितने भी डस्ट है वो फेंक दूँगी और फिर पानी का सारा छिड़काव वगैरह है दे देती हूँ और आधे में ना मैं अच्छे से झाड़ू वगैरह लगा देती हूँ और ये जो पेड़ पौधे उसमें भी पानी लगा दूँगी। और आज जो है मेरी बेटी का सबसे बड़ा दिन है, ख़ास दिन है, मुझे भी खुशी मिल रही है कि मेरी बेटी का पहला दिन है स्कूल जाने का। और मैं अपनी मेरी बेटी के ना नन्हे नन्हे पैरों के साथ में स्कूल जाएगी बस्ते के साथ में, तो बैग लेकर के मुझे बहुत ज़्यादा खुशी मिल रही है। आपको वीडियो में देखने मिल जाएगा, वीडियो को आप पूरा देखिएगा।
तो चलिए यहाँ पे डस्टिन वगैरह है, ये सब भी कर लेती हूँ, सोफ़ा वगैरह को भी अच्छे से कवर वगैरह, झाड़ वगैरह देती हूँ। और ये देखिए इसका गद्दी भी ये निकल गया है मतलब पहले ही टूट गया था और टूटते टूटते पूरा ही निकल गया है और अब ये नहीं मतलब टिक ही नहीं पाएगा, इसको अब हटाना ही पड़ेगा। फ़िलहाल के लिए जितना दिन चलता है इसको चला रही हूँ, जब समय और सब चीज़ बदल जाएगा तो इसको भी बदल दूँगी, फ़िलहाल के लिए अभी यही चलेगा। तो चलिए यहाँ पे ये डस्टिंग वगैरह का भी काम है, इसको भी यहाँ पे निपटा लेती हूँ और साथ ही साथ अब यहाँ पे पोछा वगैरह है लगा लेती हूँ और इनको भी अभी ये नहा नहा वगैरह लेंगे, फ्रेश वगैरह हो जाएंगे तब मैं चाय वगैरह है दे देती हूँ, फिर ये चले जाएंगे, फिर बिटिया रानी को फिर तैयार करूँगी। फ़िलहाल के लिए अभी मैं यहाँ पे पोछा वगैरह अच्छे से लगा देती हूँ, वाइपर से पोंछ पोंछ के अच्छे से, और ये भी काम मेरा निमट ही जाएगा क्योंकि ना अब तो गर्मी आ गई है ना, जितना ज़्यादा अर्ली मॉर्निंग में सारा काम निमट जाए तो वही सही रहता है। यहाँ सा, सात सवा सात हो गए थे और मेरे सारे काम निमट गए थे। और ये देखिए पाठ भी सुन रहे हैं और साथ ही साथ चाय भी पी रहे थे और ये निकलेंगे अब फ़िलहाल अब जल्दी जल्दी। और मैं यहाँ पे फ्रेश वगैरह हो गई हूँ और छोटा सा मेकअप है वो कर लेती हूँ फ्रेश होने के लिए। और अब यहाँ पे पाठ पूजा भी कर लेती हूँ। और ये देखिए बाबा जी का पोस्टर दसवें गुरु जी का लगाई हूँ ना, कितना प्यारा लग रहा है देखने में भी, लुक बहुत सुंदर लग रहा है और मंदिर भी बहुत प्यारा लग रहा है। ये जो मैंने जी ये जो सारा लुक ही चेंज कर दिया है ना मंदिर का, तो वो भी बहुत प्यारा लग रहा है। तो चलिए आप लोग भी मत्था टेक लीजिए और बाबा जी से अरदास कर लीजिए और जो भी मनोकामना है मांग लीजिए। तो यहाँ पे अब मैं नाश्ता वगैरह भी बनाने के लिए आ जाती हूँ। फ़िलहाल पहले मैं दूध उबलने के लिए रख देती हूँ क्योंकि दूध आया नहीं था, ये दूध अभी लेके आए हैं ससुर जी, तो यहाँ पे दूध रख देती हूँ उबलने के लिए। और बिटिया रानी को भी फिर मुझे तैयार करना है, उसको भी फिर मुझे उठाना है बड़े लाड प्यार से। और यहाँ जो खीर के चावल थे थोड़े बहुत लाए थे तो वो भी मैं यहाँ पे स्टोर कर देती हूँ, रख देती हूँ डिब्बे में। और अब यहाँ पे बिटिया रानी को भी उठा ली हूँ और अब यहाँ नहला वगैरह के अब यहाँ पे इसको भी देखिए तैयार कर ली हूँ। और देखिए कितना जाने के लिए एक्साइटेड, एकदम हंस रही है, रो नहीं रही है। और यहाँ पे देखिए बैग में इसका भी ये लंच बॉक्स वगैरह, वाटर बोतल और ये देखिए बुक वगैरह रख दी हूँ और इसको मैं लेके जा रही हूँ स्कूल। और यहाँ देखिए मैडम जो है इस सारे बच्चे को पोयम और रैम्स करवा रही है। तो ये ना एक आंगनबाड़ी ही हुई, मतलब प्ले स्कूल जैसा हुआ, प्ले क्लास, मतलब बच्चे को यहाँ पे बैठना सीखे, कैसे लंच करते हैं, कैसे एक दूसरे से फ्रेंड से बात करते हैं, मैम कैसे उनके साथ में बताती है, एक्शन कर कर के पोयम सुनाती है, तो वही बच्चे ना यहाँ पे जा कर के सीखते हैं। फिर स्कूल जब जाते हैं, एडमिशन करवाते हैं ना, तो वहाँ पे ज़्यादा बच्चे को प्रॉब्लम नहीं होती है, सीखी सिखाए रहते हैं तो वहाँ पे ज़्यादा दिक्कत नहीं होता है। तो यहीं पर इसीलिए यहाँ पे मैं एक दो महीना के लिए जसनूर को भेजूँगी, फिर बाद में इसका एडमिशन यहाँ पे करवा दूँगी स्कूल में। तो मम्मी भी रास्ते में मिल गई थी और मम्मी को ना नई जगह तो मम्मी को पार्लर वगैरह का नॉलेज उतना नहीं था, यहाँ देखी नहीं थी, इसीलिए मम्मी के साथ में मैं लिए आई थी, आ गई थी और थ्रेडिंग वगैरह करवानी थी मम्मी को। तो अब यहाँ पे मैं घर आ गई हूँ और नाश्ता का भी टाइम लगभग हो ही गया था और अब यहाँ पे बनाने जा रही हूँ गोभी के पराठे। तो आज मैं गोभी भून के बनाऊँगी, थोड़ा फ्राई करके। तो यहाँ पे मैंने मस्टर्ड ऑयल डाल दिया है, थोड़ा सा मैंने यहाँ पे ये जो अदरक ग्रेट किया था वो और हरी मिर्च प्याज मैं डाल देती हूँ। और साथ ही साथ में ना इधर चैन वाला भैया आ गया था, मुझे बैग में चैन लगवाना था और साथ ही साथ मेरी ये जो थोड़ा सा प्याज है थोड़ा जल गया था, मतलब वही भैया आ गए तो लेट हो गया था। तो यहाँ पे ये देखिए सिम पे ही करके रखी थी, ज़्यादा तेज़ भी नहीं करती, फिर भी जल गया था। यहाँ पे गोभी भी डाल दी हूँ और थोड़ा सा मैगी मैजिक मसाला डाल दी हूँ और काली मिर्च का पाउडर और थोड़ा सा नमक डाल देती हूँ, गरम मसाला और उसके बाद में जीरा भुना पाउडर डाल देती हूँ, लाल मिर्च मैं थोड़ा सा डाल देती हूँ। और अब यहाँ पे इसको अच्छे से भुनाई कर देती हूँ और साथ ही साथ लास्ट में डाल देती हूँ हरा धनिया, इससे तो स्वाद ही अधूरा लगता है। तो यहाँ पे डाल के अच्छे से पराठे गर्मा गर्म सेक देती हूँ और लंच पैक करके हस्बैंड जी को भी दे देती हूँ। मैंने ससुर जी को भी बुला लिया था कि आप ले जाइए लंच यहाँ से। तो यहाँ पे ये देखिए मतलब नाश्ता ले जाइए, तो यहाँ पे इनको दे ही दे रही हूँ साथ ही साथ। और पराठा तो वैसे ही हैवी हो जाता है, एक बार खा लेते तो दोबारा तो फिर लंच करने का मन नहीं करता है। तो यहाँ ससुर जी तो लास्ट में बोले कि मुझे चाय भी पीना है, तो उनके लिए मैं चाय यहाँ पे बना लेती हूँ। और अब यहाँ पे बेडशीट वगैरह है, इसको भी यहाँ पे क्लीन कर लेती हूँ अच्छे से और साथ ही साथ इस वीडियो को भी करती हूँ एंड। ये था मेरा छोटा सा वीडियो। आपको मेरा वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा होगा तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और नए हो तो मेरे चैनल पर सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। अब मैं मिलती हूँ आपको एक अच्छी सी वीडियो के साथ में, तब तक के लिए अपने फैमिली का ध्यान रखिएगा, खुश रहिएगा और हेल्दी रहिएगा। और आज मेरी बिटिया रानी स्कूल गई है तो उसके लिए लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। Okay bye, love you all, take care.